हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। हिंदी की आज की क्लास में हम क्रिया और क्रिया विशेषण पढ़ेंगे। इससे पहले हमने विशेषण और विशेषण के भेद देख लिए थे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्रिया क्या होती है? क्रिया जो शब्द होता है, यानी कि इसमें वे शब्द आते हैं जो किसी कार्य के करने या होने का बोध कराते हैं, यानी कि ऐसे शब्द जिनसे हमें किसी कार्य के करने का या होने का पता चल रहा होगा, वो शब्द आपके कहलाएंगे क्रिया। ठीक है, क्रिया का अर्थ क्या होता है? कार्य करना। ठीक है, करना जो शब्द है, करना जो है वही क्रिया का अर्थ है। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, तो पढ़ रहा यानी कि कोई कार्य हो रहा है, तो यह पढ़ना क्या होगी, यहाँ पर क्रिया हो गई। सीता सो रही है, तो सो रही है ना, वो यहाँ पर कोई कार्य है या हो रहा है कार्य, सो रही है तो ये सोना क्या हो गया, यहाँ पर क्रिया हो गई। ठीक है, अब क्रिया में आपका जो धातु शब्द है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि धातु क्या होती है। ठीक है, तो देखो क्रिया का जो मूल रूप होता है वही धातु होती है, यानी कि इन धातुओं में ही हम कोई ना कोई प्रत्यय लगाकर क्रिया बनाते हैं। हिंदी में क्या है कि अगर धातु में आपने कोई प्रत्यय लगा दिया तो वही आपका जो प्रत्यय लगने के बाद जो शब्द बनेगा वो आपका क्या हो जाएगा, क्रिया। जैसे लिख में लगा दिया ना तो लिखना, पढ़ना, ठीक है, खेलना, तो ये, ये लिखना पढ़ना खेलना हो गई क्रिया। लिख पढ़ खेल, ये क्या हो जाएगा आपका धातु। ऐसे आपको संस्कृत में भी मिला था, वहाँ पर भी आपका धातु था और धातु में प्रत्यय लगकर ही आपकी क्रिया बनती थी। ठीक है, तो धातु क्या है, क्रिया के मूल रूप को ही धातु कहते हैं। अर्थात धातु से तात्पर्य उन शब्दों से है जिन मूल शब्दों से क्रिया का निर्माण हुआ है, यानी कि धातु में ही हम कुछ ना कुछ प्रत्यय ऐड करने के बाद ही क्रिया बनाते हैं। ठीक, नेक्स्ट आते हैं हम क्रिया के भेद पर। तो क्रिया के पहला भेद है आपका कर्म के आधार पर। क्रिया को दो भागों में बांटा गया है, पहला है अकर्मक, दूसरा है सकर्मक। अब दोनों आप अगर वर्ड देखें तो दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है, कर्मक कर्मक, यानी कि कर्म, कर्म से ही इनको बांटा गया है ना। तो सकर्मक में क्या हुआ, कर्म के साथ, और आ मीन्स क्या होता है, नहीं, तो अकर्मक में क्या हुआ, कर्म नहीं होगा। सकर्मक में सा का मतलब क्या है, साथ में, यानी कि सकर्मक क्रिया में कर्म आ रहा होगा या कर्म पर उस चीज़ का प्रभाव पड़ रहा होगा, और अकर्मक में कर्म नहीं होगा तो कर्म पर प्रभाव भी नहीं पड़ेगा। ठीक है, देखिए इसको समझते हैं, सकर्मक क्या होती है। जिस क्रिया के, जिसमें मतलब जिस वाक्य में या जिस, अ, उसमें क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है तो वो कहलाती है आपकी सकर्मक क्रिया। ठीक है, अब देखो ऐसा हो सकता है कि आपको वो जो वाक्य दे उसमें आपको कर्म मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, तो आप कैसे पहचानेंगे। जैसे पहला सेंटेंस देखो, मोहन आम खाता है, यहाँ पर कर्म आपको मिल रहा है, क्या मिल रहा है, आम। मोहन क्या खाता है, आम खाता है। मीरा पुस्तक पढ़ती, कर्म मिला पुस्तक। तो अगर इस प्रकार से वाक्य आ रहे तो, तो आप पहचान लेंगे ये सकर्मक है।
कभी कभी वो क्या करते हैं सीधे सीधे वाक्य देते हैं, मीरा पढ़ती है। तो इसमें जो पढ़ना है ना, क्रिया आपकी पढ़ना है ना, देखो कर्म मिल गया, इससे आपको क्रिया हुई क्या? जैसे फ़र्स्ट सेंटेंस था, मोहन आम खाता है, आम मिल गया कर्म, यानी कि जो खाता शब्द है या खाता जो है वो कौन सी क्रिया हो गई आपकी? सकर्मक क्रिया हो गई। मीरा पुस्तक पढ़ती, कर्म मिल गया पुस्तक, यानी कि जो पढ़ना क्रिया हो गई वो कैसी हो गई? सकर्मक हो गई। अब मान लो उन्होंने वाक्य आपको दे दिया, मीरा पढ़ती है, तो ये सकर्मक है या अकर्मक, यानी कि जो पढ़ना क्रिया है वो सकर्मक है या अकर्मक, तो कैसे पहचानेंगे? आप क्या करेंगे क्रिया के साथ, देखो यहाँ पर नोट लिखा भी है, सकर्मक को पहचानने के लिए क्या और किसको का प्रयोग करते हैं, यहाँ पर ऐड कर लेना पहचानने के लिए क्रिया के साथ। ठीक है, हम कैसे प्रश्न करेंगे कि जैसे मोहन क्या खाता है, अगर क्या के बाद हमें जवाब मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो खाना हो गई वो सकर्मक क्रिया हो जाएगी। जैसे पढ़ना हो गया तो क्या पढ़ता है, लिखना क्या लिखता है, यानी कि कुछ ना कुछ तो लिखा जा रहा होगा ना। सीता लिखती है तो सीता क्या लिखती है, ठीक है, यानी कि वहाँ पर एक आंसर मिलेगा आपको। ठीक है, जैसे आपका हो गया खेलना, ठीक है, तो तुम क्या खेलते हो, मतलब गेम में भी कौन सा गेम खेल रहे हो वो पूछा जा रहा है ना, तो क्या का प्रश्न करने से आपको आंसर मिलेगा। और क्या का प्रश्न हम किसके साथ करेंगे, क्रिया के साथ। और क्या का प्रश्न करने के बाद अगर आंसर मिला, यानी कि वो हमें कर्म वहाँ पर मिल रहा होता है, वही आपकी क्या हो जाती है, सकर्मक क्रिया। अब अकर्मक को जब आप समझ लेंगे तो आप दोनों में डिफरेंस करना सीख जाएंगे। देखिए अकर्मक क्रिया क्या होती है, जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पर ना पड़कर, कर्म पर नहीं पड़ेगा तो प्रभाव किस पर पड़ेगा, कर्ता पर पड़ता है, तो उसको कहते हैं अकर्मक क्रिया। जैसे रोहन रोता है तो रोना क्या हो गई, अकर्मक क्रिया हो गई। मीरा नाचती है, नाचना क्या हो गई, अकर्मक क्रिया। वह हंसता है, हंसना क्या हो गई, अकर्मक क्रिया। अगर आप प्रश्न करें रोहन क्या रोता है, रोहन क्या हंसता है, यहाँ पर कोई सेंस ही नहीं निकला, कोई आंसर भी नहीं आना, क्या हंसता है का मतलब क्या हुआ, क्या रोने का मतलब क्या हुआ, कुछ नहीं। तो यही आपका है, ये क्या हो जाएंगे आपकी अकर्मक क्रिया। ठीक है, और पूछा मीरा क्या पढ़ती है, यानी कि कुछ ना कुछ आंसर मिल रहा होगा वहाँ पर कि किताब पढ़ रही है, कविता पढ़ रही है, कहानी पढ़ रही है, उपन्यास पढ़ रही है, ठीक है। और सीता लिखती है तो क्या लिख रही है, पत्र लिख रही है, निबंध लिख रही है, यानी कि कुछ ना कुछ आंसर मिलेगा। यहाँ पर कुछ नहीं, वह क्या हंसता है, क्रिया के साथ क्या का प्रश्न कर दोगे, अपने आप ही आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब हम देख लेते हैं सकर्मक क्रिया के भेद। तो सकर्मक क्रिया को दो भागों में बांटा गया है, एक है आपका एक कर्मक क्रिया और दूसरा है द्विकर्मक क्रिया। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि जिसमें आपका एक कर्म होगा वो एक कर्मक हो जाएगी, जिसमें आपके दो कर्म होंगे वो आपकी द्विकर्मक क्रिया हो जाएगी। ठीक है, तो एक कर्म का एग्जाम्पल देखिए, राधा गाना गा रही है, एक कर्म मिला गाना। मैं पुस्तक पढ़ रहा हूँ, एक कर्म मिल गया पुस्तक। ठीक है, वह खाना खा रहा है, एक कर्म मिल गया खाना, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएंगी, एक कर्मक क्रिया हो जाएंगी। द्विकर्मक में देखिए जिसमें दो कर्म हो, जैसे राधा ने बच्चों को पाठ पढ़ाया, बच्चों भी एक कर्म है और पाठ भी एक कर्म है, दो कर्म मिले। मयंक ने शुभम को पुस्तक दी, मयंक तो करता है, शुभम क्या है, कर्म है, और पुस्तक भी क्या है, कर्म है। ठीक है, तो जहाँ पर दो कर्म मिल रहे होंगे वहाँ आपकी हो जाएंगी द्विकर्मक, और जहाँ एक कर्म मिल रहा होगा वो हो जाएंगी आपकी एक कर्मक क्रियाएं। ठीक है, अकर्मक को तो आप समझ ही गए थे, क्या का प्रश्न कर देना क्रिया के साथ, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि कौन सी क्रिया सकर्मक है कौन सी अकर्मक है। क्या और किसको का प्रश्न करेंगे, जब आपको आंसर मिल रहा होगा वहाँ पर या आंसर की अपेक्षा होगी तो वो आपका हो जाएगा सकर्मक, जब नहीं होगा आंसर तो वो आपका अकर्मक हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हम प्रयोग के आधार पर क्रिया के भेद। तो प्रयोग के आधार पर क्रिया के भेद हैं आपके कुछ पांच प्रकार के। पहला है आपका सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है, तो सामान्य क्रिया या मूल क्रिया किससे समझते हैं, जहां वाक्य में केवल एक क्रिया अकेले प्रयोग होती है, यानी कि केवल क्रिया क्रिया आ रही होंगी। जैसे मान लो आ, मैं कभी कभी बोल देते हैं ना, जैसे मैं पढ़ रहा हूँ तो पढ़ने के साथ रहा भी आ गया ना, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएंगी दो ही, तो ये संयुक्त क्रिया में सेंटेंस आएगा जहाँ केवल एक ही क्रिया आ रही है। मैंने पढ़ा, मैंने खाया, वह खेला, वह सोया, ठीक है, तुम रोए, तो यहाँ पर सिर्फ एक क्रिया आ रही है तो वो आपका सामान्य क्रिया या मूल क्रिया हो जाएगी। जैसे मैंने काम नहीं किया, एक मिल गई, वह बहुत रोई, तो रोई मिल गया ना यहाँ पर, ये हो जाएंगी आपकी सामान्य क्रियाएं। नेक्स्ट आते हैं हम संयुक्त क्रिया पर। तो जब क्रिया दो या दो से अधिक धातुओं के मेल से बनती है तो उसको कहते हैं हम संयुक्त क्रिया। जैसे मोहन चलने लगा, यहाँ पर आपको दो क्रियाएं मिलेंगी। संयुक्त का मतलब क्या है, वहाँ पर कुछ ना कुछ जुड़ रहा होगा, यानी कि दो लोग, दो क्रियाएं आपस में जुड़ रही होंगी। मोहन चलने लगा, चलना भी क्रिया है, लगना भी क्रिया है, ठीक है, तो मोहन चलने लगा। वह गा चुका है, गा और चुका, ठीक है, तो इस टाइप से मिलेंगे। मैं पढ़ रहा हूँ, पढ़ना और पढ़ रहा दोनों मिल रहे हैं ना। ऐसे मैं पढ़ नहीं पाया, पढ़ और पाया दोनों मिल गए। मुझे जाने दो, ठीक है, दो में क्रियाएं मिली। तुम्हें पढ़ना चाहिए, ये सब आपकी किस में आ जाएंगी, संयुक्त क्रियाओं में आ जाएंगी। ठीक है, नाम धातु क्रियाएं क्या होती हैं, वे क्रियाएं जो संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण में कुछ ना कुछ क्रिया शब्द को जोड़ने से बन जाती हैं। जैसे डेफिनेशन देख लो एक बार, संज्ञा अथवा विशेषण के साथ क्रिया जोड़ने से क्रिया बनती है, उसको कहते हैं नाम धातु क्रिया। जैसे हाथ, हाथ क्या है, संज्ञा है, और हाथ से क्या बना दिया, हथियाना, हथियाना क्रिया है। भस्म क्या है, आपकी संज्ञा है भस्म, और भस्म से क्या बन गई, भस्म करना। ठीक है, गरम, गरम से क्या बन गई, गरमाना। तो इस इस टाइप से आपकी संज्ञा या विशेषण में ही कुछ ना कुछ क्रिया शब्द ऐड कर देंगे और आपकी वो क्रिया बन जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हम प्रेरणार्थक क्रिया। तो प्रेरणार्थक क्रिया में क्या होता है, प्रेरणा शब्द मिल रहा है ना, यानी कि हम वो काम खुद नहीं कर रहे होंगे, जो वाक्य में करता होगा ना वो खुद ब खुद काम नहीं करेगा, वो किसी और से काम करवाएगा। एक तरीके से आप बोल सकते हो कि वहाँ पर वो ऑर्डर तो नहीं देगा, लेकिन हाँ वो किसी को प्रेरित करेगा उस काम के लिए, ठीक है, कि तुम ये काम करो जाकर। तो वही आपका जब कर्ता स्वयं कार्य ना करके दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित करे तो वहाँ पर आपकी होती है प्रेरणार्थक क्रिया। ये आपकी जो क्रियाएं होती हैं उनसे ही बनेगी। जैसे लिखना से क्या हो जाएगा, लिखवाना, किसी और से लिखवाओगे ना, यानी कि किसी और से काम होगा, कर्ता खुद नहीं करेगा, वहाँ किसी और से लिखवा रहा होगा। ऐसे खाना यानी कि खिलवाना, खाना से खिलवाना बन जाएगी, देना से दिलवाना बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, कर्ता खुद ना करके किसी अन्य से काम करवा रहा होगा, ठीक। नेक्स्ट आते हैं पूर्वकालिक क्रिया। तो नाम से ही आप इन इस पे भी जाइए, पूर्वकाल यानी कि पहले काल में हो चुकी होगी ये। देखिए पढ़िए इसकी डेफिनेशन, जब कर्ता एक क्रिया समाप्त करके दूसरी क्रिया में तत्काल लग जाए, एक काम को उसने ख़त्म कर पाया और तुरंत दूसरे काम में लग गया, वही आपकी है पूर्वकालिक क्रिया। जैसे वह पढ़कर सोया, तो इसमें आपको कर शब्द जरूर कहीं ना कहीं मिल रहा होगा, पढ़ कर यानी कि एक क्रिया खत्म कर पाई, पढ़ पाया वो, उसके बाद सोया, ठीक है। मैं खेल कर पढ़ा, ठीक है, तो खेलने के बाद वो पढ़ा। तो इस तरीके से आपके इसमें आ जाएंगे कि एक क्रिया को समाप्त किया, उसके बाद जस्ट दूसरे काम में वो लग जाए, तो वो आपकी क्या हो जाती है, पूर्वकालिक क्रिया। नेक्स्ट आपका सबसे इंपॉर्टेंट है क्रिया विशेषण। ये आया भी हुआ है तीन बार क्वेश्चन आपका कि क्रिया विशेषण की परिभाषा दीजिए, जबकि आपका इस सिलेबस में नहीं है, फिर भी पता नहीं क्यों पूछ लिया गया। आप पूछा है तो फिर इस चीज़ को समझ लीजिए। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना कि वो बेसिक चीज़ें दे देते हैं, ये मान के चलते हैं कि आपको इतनी चीज़ की नॉलेज है, ठीक है, तो ये वो पूछ लेते हैं, भले वो सिलेबस में हो या ना हो। तो कुछ चीज़ें आपके आउट ऑफ सिलेबस भी आ जाती हैं, वो आएंगी वही जो जो बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। तो क्रिया विशेषण क्या होता है, क्रिया और विशेषण यानी कि क्रिया की विशेषता को बताने वाले शब्द ही कहलाते हैं क्रिया विशेषण, ठीक है। तो जिन शब्दों द्वारा क्रिया की विशेषता का पता चलता है उनको ही क्या बोला जाता है, क्रिया विशेषण बोला जाता है। जैसे देखिए, वह धीरे धीरे चलता है, तो धीरे धीरे किसकी विशेषता है, चलने की विशेषता है कि वह धीरे धीरे चलता है। मान लो मैं कर दूं वह तेज दौड़ता है, तो दौड़ने की विशेषता क्या हो गई, तेज, यानी कि ये क्रिया की विशेषता बता रहा है ना धीरे धीरे शब्द, तो ये धीरे धीरे शब्द है आपका क्रिया विशेषण। घोड़ा तेज दौड़ता है, तो ये तेज शब्द जो है वो क्या हो जाएगा, क्रिया विशेषण, क्योंकि दौड़ने की विशेषता बताई है तेज, ठीक है। तुम बहुत बोलते हो, तो बोलने की विशेषता क्या है कि बहुत, तो ये बहुत जो शब्द है ये क्या हो जाएगा, क्रिया विशेषण। अभी एक सेंटेंस आया था, वह बहुत रोई, यानी कि रोई क्या है, क्रिया है, और क्रिया की विशेषता क्या हो गई, बहुत रोई, या फिर वह वह कम रोई, तो यहाँ पर जो कम शब्द हो जाएगा ये भी रोने की विशेषता बता रहा है ना क्रिया की, तो वो रोना जो कम है और बहुत शब्द है ये भी आपके क्रिया विशेषण में ही आएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका वचन, तो नेक्स्ट क्लास में वचन पढ़ाऊंगी मैं आपको। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिए। अभी आपके पास टाइम है तैयारी का, अगर आपने अभी भी तैयारी शुरू नहीं की है तो आप स्टार्ट कर सकते हैं आराम से। जो भी हो चुका है उसको पढ़ लीजिए और जो हो रहा है उसको साथ साथ अपना करते हुए चलिए, ठीक है। आराम से आपके अच्छे मार्क्स आएंगे सभी में, बस ये कि थोड़ी मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like subscribe my channel. Bye bye, take care.